नमस्कार दोस्तों, दिन भर की सभी बड़ी खबरें, मुख्य समाचार आप लोगों के लिए लेकर के आए हैं, जहां पर एक एक करके चलेंगे। तमाम बेहद बड़ी खबरें आप तक आगे इसी वीडियो के माध्यम से पहुंचाएंगे। सभी मुख्य समाचार जानना आप लोगों के लिए बेहद ही जरूरी है। तो वहीं दोस्तों, खबरों की तरफ बढ़ने से पहले अगर आप लोग भी खुले तौर पर rahul gandhi और कांग्रेस पार्टी के समर्थन में खड़े हैं तो अभी इस वीडियो को लाइक कीजिएगा, कमेंट बॉक्स में कमेंट कीजिएगा। जय हिंद, जय भारत। दरअसल दोस्तों, पहली बड़ी खबर आप लोगों को बताते चलें, कांग्रेस के अध्यक्ष मल्लिकार्जुन खड़गे देंगे प्रियंका गांधी को बड़ी जिम्मेदारी। पायलट समेत तमाम दिग्गज नेताओं की भी हो सकती है खड़गे की टीम में एंट्री। जी हां दोस्तों, कांग्रेस के नए अध्यक्ष का चुनाव हुए आठ महीने का समय बीत गया है, लेकिन अभी तक सीडब्ल्यूसी का खुलासा नहीं हुआ है। अब जल्द ही पार्टी लोकसभा चुनाव के लिए टीम 2024 की घोषणा करेगी। इसमें कई दिग्गज नेताओं के शामिल होने और निष्कासन को लेकर के अटकलें लगाई जा रही हैं। आप लोगों को बताते चलें, कांग्रेस के अध्यक्ष मल्लिकार्जुन खड़गे सीडब्ल्यूसी में सदस्यों को नामित करेंगे, जैसा कि पार्टी ने अपने अधिवेशन में फैसला लिया था। और इसमें सबसे ज्यादा फोकस प्रियंका गांधी पर है कि क्या वह पार्टी में कोई बड़ी भूमिका निभाएंगी। सूत्रों की माने तो कई विकल्पों पर विचार चल रहा है, जिसमें प्रियंका गांधी को महासचिव या कार्यकारी अध्यक्ष नियुक्त करने की भी संभावना है। हिमाचल प्रदेश और कर्नाटक में अपने सफल प्रचार प्रयासों से प्रियंका गांधी की ओर सबका ध्यान गया है। उन पर पार्टी की विश्वसनीयता और संभावनाएं काफी बढ़ी हैं। और कहा तो यहां तक जा रहा है कि प्रियंका गांधी को हिमाचल प्रदेश से राज्यसभा में भी एंट्री दी जा सकती है। ये यहां पर दोस्तों खबर सामने निकल के आई है। 2024 के लोकसभा चुनाव को लेकर के कांग्रेस पार्टी अपनी दिग्गज नेताओं की टीम बना रही है। इसके साथ ही एक और बड़ी खबर आप लोगों को बताते चलें, राज्यसभा की 10 सीटों के लिए 24 जुलाई को होगा चुनाव। जी हां दोस्तों, भाजपा को लगेगा इस चुनाव में बड़ा झटका। तीन राज्यों में राज्यसभा की 10 सीटों के लिए 24 जुलाई को चुनाव होगा। इसमें पश्चिम बंगाल की 6, गुजरात की 3 और गोवा की 1 सीट पर चुनाव होना है। इन 10 सीटों पर चुने हुए सदस्यों का कार्यकाल जुलाई और अगस्त में खत्म हो रहा है। बताते चलें, भारत निर्वाचन आयोग ने इन राज्यसभा सीटों पर चुनाव की घोषणा कर दी है। चुनाव आयोग ने कहा है कि 24 जुलाई को मतदान सुबह 9 बजे से शाम 4 बजे तक होगा और वहीं मतगणना शाम 5 बजे से होगी। और अगर आंकड़ों पर नजर डालें तो राज्यसभा की जो 6 सीटें हैं पश्चिम बंगाल से, वहां पर भाजपा को झटका लग सकता है और टीएमसी इस चुनाव में बाजी मारती हुई नजर आ सकती है। दोस्तों, इस समय की बड़ी अपडेट है। एक और खबर की तरफ बढ़ते हैं।
मध्य प्रदेश में किसकी बन सकती है सरकार? ओपिनियन पोल के आंकड़े काफी चौंकाने वाले सामने निकल के आ रहे हैं। बीजेपी के अंदर हड़कंप मचा है। इस साल के अंत में मध्य प्रदेश में विधानसभा चुनाव होना है। जनादेश के आने में सिर्फ छह महीने का वक्त और रह गया है। इसके साथ ही इन सबके बीच में तमाम सर्वे सामने निकल के आ रहे हैं। हाल ही में एक सर्वे आया है जिसमें सत्रह हजार से भी अधिक लोगों की राय ली गई है और जनता का मूड क्या है ये जाना गया है। दोस्तों, सीधे आंकड़ों पर आते हैं। चुनावी राज्य में सबसे अहम सवाल यह है कि आखिर प्रदेश में किस पार्टी को कितनी सीटें मिलेंगी, बीजेपी को बढ़त मिलेगी या कांग्रेस का झंडा बुलंद होगा। मध्य प्रदेश में वोट शेयर को लेकर के लोगों ने चौंकाने वाले आंकड़े दिए हैं। उनके मुताबिक राजनीतिक दलों का वोट शेयर कुछ इस तरह से हो सकता है। बीजेपी को चौवालीस प्रतिशत, कांग्रेस को यहाँ पर चौवालीस प्रतिशत, बीएसपी दो प्रतिशत, अन्य के खाते में दस प्रतिशत। और अगर इस वोट प्रतिशत को सीटों में कन्वर्ट करें तो भाजपा को बड़ा झटका लग रहा है। मध्य प्रदेश में कुल 230 विधानसभा सीटें हैं। बीजेपी के खाते में 106 से 118 सीटें जाती हुई नजर आ रही हैं। कांग्रेस के खाते में 108 से 120 सीटें, बीएसपी जीरो से चार, अन्य जीरो से चार, यानी कि कुल मिलाकर के देखें तो भाजपा को कड़ी टक्कर कांग्रेस पार्टी देती हुई नजर आ रही है मध्य प्रदेश के अंदर। दोस्तों, अगर आप लोग भी आने वाले विधानसभा चुनाव में मध्य प्रदेश के अंदर कांग्रेस पार्टी की सरकार बनते हुए देखते हैं तो अभी इस वीडियो को लाइक कीजिएगा। अगली अपडेट की तरफ चलते हैं। ब्रजभूषण के खिलाफ पहलवानों की लड़ाई में एक जुलाई की तारीख काफी अहम है। कोर्ट लेगी बड़ा फैसला। अपडेट बताते चलें, दिल्ली की एक अदालत महिला पहलवानों के उत्पीड़न के मामले में भाजपा के सांसद ब्रजभूषण शरण सिंह के खिलाफ दायर आरोप पत्र पर संज्ञान लेने के संबंध में अपना आदेश एक जुलाई को सुनाएगी। अतिरिक्त मुख्य मेट्रोपॉलिटन मजिस्ट्रेट हरजीत सिंह जसपाल ने कहा है कि यह एक लंबा आरोप पत्र है और उन्होंने मामले में सुनवाई स्थगित कर दी। उन्होंने अदालत की निगरानी में जांच की मांग करने वाले पहलवानों की ओर से पहले दायर एक आवेदन को खारिज कर दिया। मजिस्ट्रेट हरजीत सिंह जसपाल ने कहा है कि नया आरोप पत्र दायर किया गया है, इस पर गौर करने दिया जाए क्योंकि यह एक लंबा आरोप पत्र है, इसलिए इस पर कुछ दिन विचार करने दिया जाए। बताते चलें, दिल्ली पुलिस ने छह बार के सांसद ब्रजभूषण शरण सिंह के खिलाफ मामले में 15 जून को आईपीसी की धारा तीन सौ चौवन, तीन सौ चौवन ए, तीन सौ चौवन डी और 506 के तहत आरोप पत्र दाखिल किया है। और अब ब्रजभूषण को लेकर के खबर आ रही है कि पहलवानों की लड़ाई में एक जुलाई की तारीख यहां पर काफी अहम है। कोर्ट कोई बड़ा फैसला सुना सकती है इस दौरान। ये यहां पर इस समय की बड़ी अपडेट है दोस्तों। अगली खबर की तरफ बढ़ते हैं।
कांग्रेस के नेता राहुल गांधी 29 जून को जाएँगे मणिपुर के दौरे पर, राहत शिविरों का करेंगे दौरा, सिविल सोसाइटी के लोगों से भी करेंगे राहुल गांधी मुलाकात। जी हाँ दोस्तों, कांग्रेस के पूर्व अध्यक्ष राहुल गांधी 29 और 30 जून को हिंसा प्रभावित पूर्वोत्तर राज्य मणिपुर का दौरा करेंगे। राज्य की अपनी यात्रा के दौरान राहुल गांधी राहत शिविरों का दौरा करेंगे और नागरिक समाज के प्रतिनिधियों के साथ में हिंसा के मुद्दे पर बातचीत करेंगे। यहां आपको बता दें कि राज्य में करीब दो महीने से जातीय हिंसा जारी है, लेकिन पीएम मोदी की तरफ से पूरे मुद्दे पर कोई भी बयान नहीं आया, जिसके कारण कांग्रेस पार्टी लगातार पीएम मोदी की चुप्पी पर सवाल उठा रही है। और इन सबके बीच में कांग्रेस के नेता राहुल गांधी ने फैसला किया है कि वो हिंसा प्रभावित मणिपुर के दौरे पर जाएंगे। इसके साथ ही दोस्तों एक और अपडेट की तरफ बढ़ते हैं। हिमाचल और कर्नाटक के बाद तेलंगाना में भी जनता को गारंटी देगी कांग्रेस पार्टी। राहुल गांधी के साथ में दिग्गज नेताओं की हुई है चर्चा। खबर आप लोगों को बताते चलें, कांग्रेस ने तेलंगाना में भी चुनाव में सफल हो चुके फार्मूले के साथ लड़ने का फैसला किया है। कर्नाटक में हाल ही में चुनावी सफलता को देखते हुए कांग्रेस ने चुनावी राज्य तेलंगाना में भी गारंटी देने का फैसला किया है। इसी साल के आखिरी में राज्य में विधानसभा का चुनाव होना है। तेलंगाना में विधानसभा चुनाव को देखते हुए कांग्रेस ने दिल्ली में पार्टी मुख्यालय में बैठक की है। इसमें पार्टी के अध्यक्ष मल्लिकार्जुन खड़गे, पूर्व अध्यक्ष राहुल गांधी, राज्य प्रभारी माणिक राव ठाकरे, प्रदेश अध्यक्ष रेवंत रेड्डी और राज्य के सीनियर नेता शामिल हुए। सूत्रों के मुताबिक राहुल गांधी और खड़गे ने नेताओं से कहा है कि वे आपस में चर्चा करें और लोगों से भी फीडबैक लें कि चुनाव से पहले क्या गारंटी का वादा किया जाना चाहिए। इसके अलावा राहुल गांधी ने तेलंगाना के नेताओं से यह भी कहा है कि वे एक दूसरे के खिलाफ सार्वजनिक रूप से ना बोलें, बल्कि पार्टी मंच पर अपनी बात रखें। ये यहाँ पर दोस्तों इस समय की आज की तमाम बेहद बड़ी खबरें, मुख्य समाचार थे जो हमने आप लोगों तक पहुंचाए। अगर आप लोगों को ये वीडियो पसंद आया हो तो अभी इस वीडियो को लाइक कीजिएगा, ज़्यादा से ज़्यादा इन खबरों को शेयर कीजिएगा अपने सभी दोस्तों में, ताकि आप सभी के दोस्त भी इन मुख्य समाचारों को जान सकें। वीडियो देखने के लिए दोस्तों आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद।